हेलो दोस्तों, welcome to electronic study. एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज हम समझने वाले हैं चतुर्भुज, और इसमें आज हम इसका, इसकी बेसिक प्रॉपर्टी को समझेंगे और अगले सेशन में हम इससे जुड़े सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो आइए समझते हैं। पहला पॉइंट है, चार भुजाओं से घिरी आकृति को चतुर्भुज कहा जाता है या कहते हैं। दूसरा है, चतुर्भुज को चतुर्भुज के जो चारों कोण हैं या आंतरिक कोण हैं उनका योग होता है 360 अंश। यदि क्वेश्चन में दिया जाता है कि किसी भी चतुर्भुज यानी चतुर्भुज का यदि आपको नाम नहीं दिया है कि कौन सा चतुर्भुज है तो उसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, तो उसका फॉर्मूला होता है एक बटे दो गुणित विकर्ण गुणित विकर्ण पर डाले गए लंबों का योग। अब यहाँ देखिए विकर्ण क्या है इसमें, एच वन और एच टू, ये हमारा विकर्ण है, और जो डी है वो है, सॉरी जो डी है वो हमारा है विकर्ण, और एच वन और एच टू इस पर डाले गए लंब हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हम क्षेत्रफल निकालेंगे। तो यानी इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक बटे दो गुणित डी गुणित H one plus H two. अब आइए चतुर्भुज के प्रकार को समझते हैं, यानी कितने प्रकार के होते हैं। पहला चतुर्भुज है समांतर चतुर्भुज। तो इसकी क्या प्रॉपर्टी होती है, देखिए इसकी जो सम्मुख भुजाएं हैं वो आपस में बराबर होती हैं, यानी आमने सामने की जो भुजाएं हैं वो एक दूसरे के बराबर होती हैं। दूसरा है विकर्ण एक दूसरे के बराबर नहीं होते लेकिन एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। तो इसके जो विकर्ण हैं वो कभी बराबर नहीं होते लेकिन एक दूसरे को जो है समद्विभाजित करते हैं। अब समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, देखिए आधार गुणित ऊंचाई, यानी इसकी जो हाइट है और इसका जो बेस यानी आधार है, इन दोनों का गुणा कर देंगे यानी मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो हमें इसका क्षेत्रफल मिल जाएगा। अब देखते हैं दूसरा चतुर्भुज जिसे कहते हैं समचतुर्भुज। सम समचतुर्भुज में क्या है, इसकी जो सभी भुजाएं हैं वो बराबर होती हैं, ठीक है ना, यानी ये एक प्रकार से वर्ग जैसा होता है। विकर्ण इसके बराबर नहीं होते हैं लेकिन एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, इसके विकर्ण भी बराबर नहीं होते हैं। अब इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, इसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला है एक बटे दो गुणित विकर्णों का गुणनफल। अब देखिए इसमें विकर्ण डाले गए हैं डी वन और डी टू, तो इसका फॉर्मूला क्या हो गया, एक बटे दो गुणित डी वन गुणित डी टू। अब तीसरा वाला समझते हैं समलंब चतुर्भुज। तो ऐसा चतुर्भुज जिसकी दो भुजाएं समान हों समलंब चतुर्भुज कहलाता है। अब दो भुजाएं कौन कौन सी, यहाँ पे आप देख रहे होंगे ए और सी, ये दोनों समांतर भुजाएं हैं और ये एक दूसरे के बराबर हैं, लेकिन डी और बी ये एक दूसरे के बराबर नहीं हो सकती हैं, यानी जिसकी केवल दो भुजाएं बराबर हों वह समलंब चतुर्भुज कहलाता है। और इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग गुणित बीच की दूरी। अब देखिए समांतर भुजाएं मतलब ए और सी, तो हम फॉर्मूला क्या लिख लेंगे, एक बटे दो ए प्लस सी और गुणित बीच की दूरी मतलब कैसे पता चलेगी, तो एच मतलब हाइट, इसकी जो हाइट होगी वही तो इसकी बीच की दूरी है, तो गुणित एच से गुणा कर देंगे तो हमें इसका क्षेत्रफल मिल जाएगा।
आगे समझते हैं। अब देखिए कुछ क्वेश्चंस हैं, उनको सॉल्व करते हैं। यदि चतुर्भुज के अंत यदि किसी चतुर्भुज के अंतःकोणों का अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात पाँच अनुपात छः है तो प्रत्येक कोण का मान क्या होगा? अब देखिए, ये मान दिया हमें अनुपात में और इसके हमें कोण ज्ञात करने हैं। तो हमें एक चीज़ तो पता है कि कुल जो कोणों का योग है वह 360 अंश होता है। तो हम क्या करेंगे, इन अनुपात को जोड़ लेंगे तो इनका योग हो जाएगा 18। तो 18 जो अनुपात है वह किसके बराबर है? 360 अंश के बराबर है। तो 18 से 360 को काटेंगे तो 18 दूनी 36 और जीरो का जीरो यानी 20 बार कटेगा। अब 20 का हम क्या करेंगे, 3 4 5 और 6 में गुणा करेंगे तो हमें प्रत्येक कोण का मान पता चल जाएगा, जो कि क्रमशः 60, 80, 100 और 120। तो ये हमारे कोण हो जाएंगे। तो I hope कि आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आया होगा। दूसरा क्वेश्चन देखिए, किसी समांतर चतुर्भुज का एक कोण यदि 55 डिग्री का है तो समांतर चतुर्भुज के शेष कोण ज्ञात कीजिए। अब चतुर्भुज कैसा है? समांतर। समांतर का मतलब होता है जिसके आमने सामने की भुजाएं बराबर हों। तो देखिए, जो कुल योग होता है कोणों का वह 360 अंश होता है। चूँकि आमने सामने की भुजा बराबर होंगी तो कोण भी बराबर होंगे। अब इस, इस चतुर्भुज में आप देखिए, एक कोण दिया है हमें 55 का, तो उसके सामने का जो कोण होगा वो भी 55 का होगा, ठीक है ना। तो हमें दो कोण पता चल गए, तो दोनों कोणों का योग कितना हो गया, 55 और 55 हो गए 110। तो 360 में से हमने ये दो कोण घटा दिए, 110 घटा दिया तो हमें मिला 250। अब जो 250 है यानी 250, वह अन्य दो कोणों का योग है, ठीक है ना। तो दो से इससे भाग देंगे क्योंकि यह दो कोणों का योग है, तो हमें तीसरा कोण पता चल जाएगा जो कि 125 अंश हो जाएगा। तो हमें कोण कौन कौन से मिल गए, 125, 55 और 125। आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन देखिए, यदि समचतुर्भुज के विकर्ण की लंबाई 16 सेंटीमीटर व 12 सेंटीमीटर हो तो भुजा ज्ञात कीजिए। अब देखिए, इसमें दो विकर्ण डाले गए हैं जिनकी लंबाई 16 और 12 दी गई है। तो हम क्या करेंगे, इसका जो विकर्ण है वह आधा आधा बटा हुआ है, यानी जो 12 का है वह देखिए यहाँ पर छः छः का हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि बटा हुआ है, और जो सोलह का है वह भी आठ आठ का हो जाएगा। अब यहाँ देखिए, हम ये वाला त्रिभुज इसमें से बाहर निकालते हैं, छः और आठ वाला जो ऊपर बना हुआ था उसकी तीसरी भुजा हमें निकालनी है। तो हम यहाँ पर पाइथागोरस लगाएंगे, यानी कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। तो हमें कर्ण का वर्ग निकालना है, आधार और हमें लंब दिया हुआ है। छः का वर्ग हो जाएगा छत्तीस, आठ का वर्ग हो जाएगा चौंसठ, छत्तीस और चौंसठ को जोड़ने पर मिला सौ, तो कर्ण का वर्ग बराबर करणी में सौ, तो कर्ण बराबर हो जाएगा सौ से बाहर क्या आएगा करणी से दस। तो हमारी जो भुजा ज्ञात करनी थी हमें वो आ गई दस सेंटीमीटर। यही हमारा आंसर हो जाएगा।
अब देखिए एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। एक समलंब चतुर्भुज की समांतर भुजाएं क्रमशः एक दशमलव पाँच मीटर व दो दशमलव पाँच मीटर है तथा इन भुजाओं के बीच की लंबवत दूरी छः दशमलव पाँच मीटर है, तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब देखिए समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो गुणित भुजाओं का योग गुणित लंबवत दूरी। तो एक बटे दो भुजाओं का योग मतलब एक दशमलव पाँच और दो दशमलव पाँच, इनको हम जोड़ लेंगे तो हमें मिल जाएगा चार गुणित बीच की दूरी या लंबवत दूरी क्या दी हमें छः दशमलव पाँच, तो वो भी पुट कर देंगे। अब दो से चार को काटेंगे तो दो बार कटेगा और छः दशमलव पाँच में जब हम दो से गुणा कर देंगे तो तेरह मीटर स्क्वायर हमारा क्षेत्रफल आ जाएगा। तो I hope कि आपको ये आज के सेशन में सारी चीज़ें पसंद समझ आई होंगी। आगे हम कुछ और क्वेश्चंस को करेंगे, तब तक जुड़े रहिए इलेक्ट्रॉनिक स्टडी के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।